NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे टेलीकॉम में जो अभी फिलहाल रेट बढ़ा है, तीन कंपनी ने मिलके करीब करीब जो देखने को मिल रहा है, रेट 40 प्रतिशत तक बढ़ा दिया। paranjoy, टेलीकॉम में वो स्पेक्ट्रम यूसेज चार्ज पहले थोड़ी सी उसमें छूट दी गई है सरकार की तरफ से टेलीकॉम कंपनियों की। इस बार जो है तीन कंपनी, जियो जिस पे शामिल है, Airtel और आइडिया वोडाफोन मिलके लगता है चालीस चालीस प्रतिशत जो सर्विसेज की कीमत है, दाम है जो कह सकते हैं प्रीपेड यूजर्स की, वो बढ़ा दिया है। ये कल्यूसिव बिहेवियर माना जाएगा, सब साठ गांठ करके दाम बढ़ा रहे एक ही दिन में इस तरह से दाम बढ़ाना।
प्रबीर, आइडिया वोडाफोन 40 से भी ज्यादा 50 फीसदी बढ़ सकते हैं।
अच्छा,
आपने बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, इतवार का दिन एक के बाद एक आइडिया वोडाफोन, भारती एयरटेल और रिलायंस जिओ कुछ घंटों के बीच कहा कि आने वाले कुछ दिन, कोई कह रहे हैं मंगलवार 3 दिसंबर, कोई कह रहे 6 दिसंबर, पचास, 40 से 50 प्रतिशत आपका वॉइस कॉल्स, डेटा कॉल्स बढ़ने वाले हैं। और ये भी साफ हो गया आज बाजार में एक नंबर स्थान में कौन है। सबसे आगे आज रिलायंस जिओ है। अगर आप उपभोक्ता देखेंगे या सब्सक्राइबर्स देखेंगे, रिलायंस के पास आज 35 करोड़ का आसपास उपभोक्ता है। आइडिया वोडाफोन के पास 31 से थोड़ा ज्यादा है, भारती एयरटेल के पास 28 करोड़ है और महानगर टेलीफोन लिमिटेड और भारत संचार निगम लिमिटेड लगभग 12 करोड़ के आसपास। तो मतलब आज तीन ही खिलाड़ी है बाजार में। और ये भी आप मानिए कि ठीक है, 4 साल के बाद आप टैरिफ बढ़ा रहे, मगर जब 94 साल से जब ये क्षेत्र में आप निजी कंपनी को अनुमति दिया आने के लिए, 94 से इतना जबरदस्त एक बार में आपका टैरिफ नहीं बताया, अब अब अब, अब कभी नहीं बढ़ा।
94 से इतना बड़ा झटका कभी नहीं लगा।
और ये अभी इस वक्त सारे आपका जो प्रीपेड Customers के लिए है, पता नहीं आने वाले दिनों में पोस्ट पोस्टपेड Customers भी बढ़ जाएगा, मगर हमारे देश में ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्रीपेड Customers हैं, तो इनका अभी ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा बात करने के लिए और डेटा का इस्तेमाल करने के लिए। रिलायंस जियो कर कह ले कि आपको ज़्यादा डेटा मिलेगा, मगर जो पुराने ज़माने थे, जो लगभग साढ़े तीन साल चार साल से चल रहे कि आपको मुफ्त में बहुत कुछ मिल रहे, वो दिन खत्म हो गया।
पर देखिए, मुफ्त में मिल जब मिल रहा था तब भारती एयरटेल और आइडिया वोडाफोन को ये कहना था कि ये प्रेडेटरी प्राइसिंग हो रहा है, जिसके ज़रिए जियो हमारे कंज्यूमर्स को खींच ले जा रहे हैं और ये वायबल नहीं है हमारे लिए, इसीलिए इसको बंद किया जाए। तो रेगुलेटर ने कुछ किया नहीं था। जियो का फ़ायदा ये था कि वो लेट एंट्रेंट था, उसके लिए इस तरह का कोई ए, क्या कहते हैं लोन का प्रेशर भी नहीं था, पुराने चीज़ों की प्रेशर नहीं था, नया टेक्नोलॉजी नए चीज़ों इस्तेमाल किया था और इसका खर्चा किसने दिया इंफ्रास्ट्रक्चर की भी सवाल है। तो उनके लिए प्रेडेटरी प्राइसिंग का ये गत जो है दो कंपनी लगा रखी थी, पर एक दिन सुबह उठ के हमने देखा तीनों कंपनी मिलके वो एक ही साथ दाम बढ़ा रहे।
और आने वाले दिनों में आप देखेंगे रेट मोर और लेस एक ही हो जाएगा। देखिए प्रेडेटर कौन है, ये जो शिकार करने वाले कौन है और किस तरह से ये बाजार में इनका खेल चलता है। आप पहले लोगों को मुफ्त में सब कुछ दे दीजिए, एक तरह से लोगों को आप लालची बनाइए कि आपको सब कुछ मुफ्त मिल रहा है, आपका सारा डेटा मुफ्त मिल रहा है, आपका आप जितना मर्जी आप टेलीफोन कॉल कीजिए। एक जगह पे पहुंच के आप देख रहे हैं ये नहीं चलेगा, क्योंकि क्या हो रहे थे, रिलायंस जिओ का नेटवर्क में हर रोज 25 से 30 करोड़ मिस कॉल आ रहे थे और बाकी उनको बाद में फोन कर रहे थे। और एक चीज और बहुत ही एक महत्वपूर्ण बात हुआ कि 9 अक्टूबर रिलायंस जिओ ने 6 पैसा हर मिनट में वॉइस कॉल बढ़ा दिया और उसके बाद में जो हुआ कि 24 अक्टूबर के दिन सबसे उच्च न्यायालय हमारे Supreme Court of India, वहां पे वहां के खंडपीठ जस्टिस अरुण मिश्रा के नेतृत्व में इन्होंने कहा कि जिस तरह से आपका आय एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू, आप जो आपने पैसा कमा रहे किस तरह से इसका अनुमान करना चाहिए, ये पूरा बदल दिया और रातारात पूरा इंडस्ट्री चमक गया, क्योंकि बोला कि आपको नब्बे हजार करोड़ करोड़ से भी जब बिरानवे हजार करोड़ से भी ज्यादा पैसा देना पड़ेगा।
जब चमक गया का मतलब हक्का बक्का हक्का बक्का रह गया, क्योंकि एक बहुत बड़ा धक्का उनको पहुंचा,
आश्चर्य हो गया। हाँ, तिरानवे हजार करोड़ बिल्कुल।
का धक्का पहुंचा,
और इसके ऊपर हाँ,
पर यह धक्का ये है कि विवादास्पद था, राशि पहले कम था, बढ़ते बढ़ते क्योंकि इंटरेस्ट चार्जेस और भी लग रहा था पंद्रह साल से।
ये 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 चल रहे थे पंद्रह साल से, और और ये बहुत सारे कंपनी के खिलाफ है, मगर वो कंपनी आज है ही नहीं। पंद्रह ऐसे कंपनी के खिलाफ सुप्रीम को हाँ मगर अभी तीन ही बाकी रह गया।
मुकदमा चल रहा था।
और बाकी कंपनी कुछ डूब गया, कभी मर्ज हो गया, जैसे आइडिया वोडाफोन हाँ जी।
तो ये तो ये देखिए, इस पे टेलीकॉम में तो तीन चीज है। एक उनका एनपीएस या उनका लोन्स, जो कि सरासर बैंक को असर के ऊपर असर पड़ता है। कुछ एनपीएस हो गया, कुछ कंपनियाँ डूब गई, ये तो एक तरफ है।
तो इस इस वक्त हाँ हाँ।
दूसरी तरफ जो एक एक मिनट, दूसरी तरफ है जो कंपनी अभी भी मार्केट में है, Airtel वोडाफोन की जो आप बात कर रहे हैं, दो कंपनी है, उनकी भी उधार है बैंकों के, और इसके ऊपर उनकी जो आप कह रहे थे एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू की 93,000 करोड़ की उनके ऊपर बोझ है, और स्पेक्ट्रम चार्जेस भी उनकी 43,000 करोड़ पेंडिंग है।
बयालीस हज़ार करोड़, ये सरकार ने छूट दे दिया, बोला आने वाले दो साल में आपको पैसा देना नहीं पड़ेगा। और साथ साथ एक चीज़ और हो गया कि आपने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट में भी उनका जो जजमेंट है उसका एक रिव्यू होगा। रिव्यू में क्या आएगा नहीं आएगा ये समय बताएँगे। मगर एक चीज है कि ये जो पूरा क्षेत्र का जो ऋण है ये आठ लाख करोड़ से भी ज्यादा, अगर ये क्षेत्र डूब जाते हैं बैंकों का भी हालत बहुत खराब हो जाता है, उनका जैसे NPAs है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, वो भी बढ़ जाएगा। तो अभी सरकार का एक समिति है कैबिनेट सचिव के नेतृत्व में, राजीव गौबा जी इनमें टेलीकॉम सेक्रेटरी है, अंशु प्रकाश जी फाइनेंस सेक्रेटरी है, वित्त मंत्रालय के जो सचिव है राजीव कुमार, और कानून मंत्रालय का अनूप कुमार मेहंदीरत्ता, इन इन लोग को बताना पड़ेगा। मगर अगर सुप्रीम कोर्ट कह रहे कि जनवरी जब महीना खत्म होगा तब तक ये तिरानवे हजार दे दो, सारे सेक्टर खत्म हो जाएगा। तो सरकार क्या करेगा, जैसे आपने कहा ये शुरू हुई है तेईस हजार करोड़, इसके ऊपर आपका ब्याज दर लगा, इसके ऊपर आपने पेनल्टी लगाया, उसके ऊपर पेनल्टी और ब्याज दर के ऊपर और भी आपने ब्याज दर लगाया, ये तेईस हजार से बढ़ के तिरानवे हजार। तो सरकार कैसे छूट देगा, कितना छूट देगा, किस तरह से दे, देगा, ये समय बताएँगे। मगर आज जो पूरा आपका क्षेत्र का जो छवि है ये बदल गया। आज कौन एक नंबर है ये साफ हो गया। और आज एक तरह से ये तीनों मिलके इस, इस वक्त, इस वक्त काम करेंगे एक दूसरे, किसी को कौन किसके साथ बात किया, मगर जिस तरह से इतवार के दिन एक साथ इन्होंने दाम बढ़ा दिया, ये जैसे आपने कोल्यूसिव बिहेवियर किया, ये साफ हो गया।
ये तो तीनों के एक वक्त कुछ दिव्य दृष्टि आई जिसके वजह से इन्होंने दर एक साथ बढ़ा दिया। ये तो बातचीत करके ये हुआ है, ये मानना पड़ेगा। पर मैं इससे थोड़ा हट के इस बात को कहना चाहता था कि आज के देखिए दिन में एक नया इकोनॉमिक या फाइनेंशियल स्ट्रैटेजी होता है, जो अमेज़न हो, गूगल हो, फेसबुक हो, सब अपनाते हैं। उनका कहना है कि पहले हम मोनोपोली कायम करें, मोनोपोली अगर हो जाता है तो हम जो उपभोक्ता है, जो खरीदार है, उससे हम वसूल कर लेंगे पैसा, पर पहले मोनोपोली चाहिए।
फिर बिल्कुल।
तो रिलायंस देखने वाली बात है, रिलायंस जिस महीने में लीडर बन जाता है उस महीने में मोनोपोली बिहेवियर भी लगता है शुरू हो रहा है। ये थोड़ा क्या कहते हैं, एक एक्सीडेंट थोड़ा अजीब लगता है,
ये एक्सीडेंट नहीं है जी, आप कह रहे हैं एक्सीडेंट। जो प्रेडेटर है, जो शिकार करने वाले हैं, इसी तरह इनका व्यवहार होता है।
मोनोपोली जो होता है।
अभी तक आप बिल्कुल ठीक कहा, आप लोगों को लालच दिखाइए, आप उपभोक्ता अपने पास ले आइए, अपने पास जब आ गया है आप उनको कह रहे हैं भाई अभी तो और मुफ़्त में हम इतना आपको नहीं दे पाएँगे, हम कोशिश कर रहे हैं। और रिलायंस जियो ये भी कहा कि हाँ हम 300 फीसदी आपको ज़्यादा फायदा देगा।
पर, पर सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने और दो कॉम्पिटिटर को भी बता दिया, देखो ये खेल अगर खेलना है तो हमारे पास तुम्हारे से ज़्यादा पैसा है, तो ये तो हमारे साथ आओ, एक साथ मिलके करें, पर पहले हथियार घेर दो कि आप दो नंबर तीन नंबर हो, आप हमसे कम्पीट करने की हमारे टर्म्स में ही कर पाओगे।
तो कौन फर्स्ट क्लास में है और कौन second class citizen and third class citizen, ये भी साफ हो गया।
वो भी
क्योंकि देखिए ये जो सुप्रीम कोर्ट का जो जो राय आया है, जजमेंट आया है, इसके असर तो सबसे ज्यादा पड़ा आपका Airtel के ऊपर, बयालीस हजार करोड़ के आसपास। उसके बाद आया आपका आइडिया वोडाफोन चालीस, और सबसे कम आया रिलायंस जियो, हाँ, तीन, तेरह, तेरह दशमलव तीन पांच करोड़ बस।
जियो सात करोड़। तीन तेरह।
मतलब इन लोग के सामने कहीं भी नहीं है। और बाकी जो एक समय
देखिए इसका तो इसका तो साफ ये भी है, कम साल के है और जब रेवेन्यू जीरो है तो एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू तो होगा नहीं ना, तो वो भी देखिए ना इन्होंने।
बिल्कुल ठीक कहा,
बट ये ये जो है कि मोनोपोली रोकने के लिए मोनोपोली कमीशन है हमारे पास अभी भी, competition commission जिसे कहते हैं।
competition commission of India
दूसरा है कि टीआरएआई जिसका भी काम है देखना प्राइसिंग कैसे हो, तो दो क्या करते देखना पड़ेगा।
देखने बाद उसके बाद अदालत है, क्या होगा नहीं।
उसके बाद तो कंज्यूमर के पास अदालत ही बचता है। पर ये देखने वाली बात है कि जो ऑब्वियस एक्सक्लूसिव बिहेवियर देखने को मिल रहा है उस पर ये दो कमीशन रेगुलेटरी रेगुलेटर जो है टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी या कंपटीशन कमीशन कुछ करते हैं नहीं करते। धन्यवाद प्रांज, धन्यवाद पौरव जी हमारे साथ होने के लिए और हमारे दर्शकों को बताने के लिए टेलीकॉम की स्थिति क्या है, क्या होने वाला है। देखते रहिएगा NewsClick. आज के लिए इतना ही।